हेलो गाइस, नमस्ते, welcome back to Manata vlog. आप सभी को मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो आज सुबह सुबह मैं किचन से वीडियो स्टार्ट कर रही हूँ और मैंने सोचा आप सबको आज बड़ा ही healthy, testy, चटपटा सा जल्दी बनने वाला ब्रेकफास्ट की रेसिपी बताओ। तो मुझे बहुत दिनों से पराठे खाने की बहुत मन कर रहा था, तो ज़्यादा ताम झाम करने का भी मन नहीं है, बस सिंपल सा ही कुछ बनाने का था। तो मैंने सोचा आज मैं कुछ अलग ट्राई करूँगी और आप सबको भी दिखाती हूँ। आप सब भी ट्राई करना, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही जल्दी बनने वाला चटपटा सा नाश्ता है। तो मैंने देखिए ये डो तैयार कर रही हूँ, आटा गूँथ कर मैंने गेहूँ का आटा लिया है। उसके बाद फिर मैं चॉपिंग करने वाली हूँ प्याज, उसके बाद धनिया, उसके बाद थोड़ा सा मिर्ची, थोड़ा सा लहसुन। तो मैंने आप सबको यहाँ पे प्याज नहीं दिख, दिख रहा मेरे वीडियो में, क्योंकि मुझे लग रहा था कि दिख रहा है, लेकिन बाद में एडिट करते टाइम देखा कि नहीं दिख रहा, लेकिन बाद में मैं आप सबको दिखा ही दूंगी। तो आज का जो ब्रेकफास्ट बनने वाला है वो है oats paratha. तो आप लोग सोच रहे होंगे कि ओट्स का भी पराठा होता है और बहुत लोग तो पता ही है, खाते भी होंगे। तो अगर किस किस ने खाया है मुझे प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा, और नहीं खाया है तो प्लीज़ ट्राई करिएगा, बहुत ही अच्छा लगेगा। तो देखिए मैंने लहसुन, प्याज, उसके बाद धनिया और मिर्ची को चॉपिंग कर लिया है, तो मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ। और यहाँ पे अगर आप सबने ओट्स का बाकी कुछ ट्राई किया है दूसरा रेसिपी, तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मैं भी ट्राई करूँगी। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा हल्दी, थोड़ा सा जीरा पाउडर डाला हुआ है। और यहाँ पे अभी मैं थोड़ा सा हाथ में पानी लेके गूँथने वाली हूँ, क्योंकि ये जो ओट्स है वो थोड़ा सा ड्राई है ना, मतलब बुड़बुड़ा जैसा है, तो ऐसे तो पराठा नहीं बन पाएगा। इसीलिए मैं सोच रही हूँ इसको थोड़ा सा हाथ में पानी लेके मतलब ऐसे गूँथ लूँगी, मतलब थोड़ा सा मिक्स कर लूँगी ना, तो ओट्स थोड़ा सा चिपचिपा हो जाएगा। तो जब चिपचिपा हो जाएगा ना तो ऐसे लड्डू जैसा बनेगा, और लड्डू जैसा जब बन जाएगा ना तो आप लोग सोच लेना कि इसमें और पानी डालने की कोई ज़रूरत नहीं है, अभी बस आप सबको पराठा बनाना है। तो देखिए मेरा भी लड्डू जैसा तो बन गया है। तो अभी मैं जल्दी जल्दी तीन लड्डू बना रही हूँ। तीन लड्डू इसीलिए क्योंकि मैं तीन पराठा बना रही हूँ, बस मेरे लिए और घर के सामने भाई आए उनके लिए देवर आए। तो क्योंकि मम्मी और पापा ने तो पोहा वगैरह खा लिया था और बस मेरे लिए ही बना रही थी। तो देखिए मैंने डो पहले से ही रेडी करके रखा हुआ था। तो अभी हम इसके जो तीन गो पेड़े बनाएंगे, क्योंकि बस मेरे लिए ही है, आ, मम्मी लोगों ने तो खा लिया है, आप सबको मैंने बताया था, बस मेरे लिए है। तो अभी मैं बनाऊंगी। और ये देखिए यहाँ पे मैं स्टफिंग डाल रही हूँ। तो आप सबको मैंने बताया था जब ओट्स लड्डू जैसा बन जाए ना तो सोच लेना कि अभी स्टफिंग रेडी हुआ है। तो देखिए कितने अच्छे से ये आ, मैं फिल कर रही हूँ। तो सारे पेड़े को मैं अच्छे से स्टफिंग डाल के फिल कर लेती हूँ। उसके बाद फिर बेलन से बेल के पराठे बनाएंगे।
तो देखिए रेडी हो चुका है और अभी इसको हम बेलेंगे। और ये बस आप हल्के हाथों से बेलिएगा क्योंकि अगर आप ज़्यादा यहाँ पे ताकत लगाएँगे तो फट जाएगा, लेकिन फट तो नहीं जाना चाहिए क्योंकि ये चिपचिपा होता है ना ओट्स तो इसीलिए मतलब पानी डालने के बाद चिपचिपा होता है तो इसीलिए। और देखिए मेरा तो फटा भी नहीं है और अभी हम इसको तावा पे सेकेंगे और मैं बना रही हूँ घी के साथ क्योंकि इतना healthy ब्रेकफास्ट खा रही हूँ ओट्स। तो इसमें थोड़ा सा घी लगा के और healthy कर लेती हूँ, लेकिन मैंने ज़्यादा नहीं लगाया, बस थोड़ा थोड़ा आप लोग बटर भी लगा सकते हो, ऑलिव ऑयल भी लगा सकते हो और आप लोग इसको ना ऐसे भी बिना ऑयल, बिना घी, बिना उसके भी सूखा भी खा सकते हो क्योंकि बहुत ही टेस्टी होता है। मैंने वैसे भी खाया हुआ है तो बस मैं आज आप सबको दिखाने के लिए ऐसे घी डाल रही हूँ। तो अभी देखिए मैंने एक दो करके सारे बना भी लूँगी, उसके बाद फिर आप सबको दिखाती हूँ कि मैं किसके साथ खा रही हूँ। और देखिए मैंने जितने भी पराठे बेले हैं ना, एक भी फटे नहीं है। और ये आप लोग सोच रहे होंगे कि फूल क्यों नहीं रहे, क्योंकि ना मैंने आज चॉपिंग करते टाइम प्याज थोड़ा सा बड़ा बड़ा कर दिया था और वो फट फट के थोड़ा सा निकल गया है, मतलब पूरा फटा नहीं है लेकिन ऊपर ऊपर दिख रहे होंगे आप, इसीलिए ये फूला नहीं है, नहीं तो ये बहुत अच्छे से फूलता भी है। और आप लोग अगर ट्राई करना चाहते हो ना, प्लीज़ ट्राई कर लेना, बहुत टेस्टी होता है। और आप लोग अगर पहले से ट्राई कर चुके हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइएगा। और अगर आप लोगों ने और oats के साथ और कुछ एक्सपेरिमेंट किया हुआ है या कुछ अलग सा डिश बना के खाया हुआ है तो प्लीज़ मुझे बताइएगा कमेंट करके। मैं भी डिश बनाऊंगी, मैं भी खाऊंगी और मुझे नए नए डिश, नए नए चीज़ सीखने का बहुत ही मतलब मन करता है। तो ये देखिए मैंने एक दो एक दो करके सारा पराठे भी बना चुकी हूँ, ख़त्म भी हो चुका है। और अभी मैं अब चटनी बनाऊंगी। चटनी मैंने बस टमाटर जो चेरी टमाटो होता है वो चेरी टमाटो और मिर्ची और धनिया और लहसुन अदरक डालकर मैंने पेस्ट बनाया था, मतलब ग्राइंडर में पेस्ट बनाया। उसके बाद वही चटनी और इसका अंदर फीलिंग देखिए कितना अच्छा हुआ है, ऐसा लग रहा है कि अंडा का भुजरी भुर्जी डाल के ना बनाया हुआ है, ऐसा लग रहा है। तो देखिए मैं चटनी के साथ इंजॉय कर रही हूँ। आप लोग मक्खन के साथ, दही के साथ या मिर्ची के अचार के साथ या आम के अचार के साथ एंजॉय कर सकते हो। तो अगर आप लोगों ने ट्राई नहीं किया है प्लीज़ ज़रूर ट्राई कर लीजिएगा, बहुत ही टेस्टी होता है। तो मैं तो अभी ट्राई करने, ट्राई नहीं, मैं तो पहले भी ट्राई कर चुकी, तो अभी मैं एंजॉय करती हूँ और आप सब इंजॉय करिए, बना के खाइए, दूसरों को भी खिलाइए। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलती हूँ मैं दूसरा रेसिपी, दूसरा ब्लॉग लेकर। तो आज के लिए इतना ही, बाय बाय। अच्छा लगे तो लाइक शेयर कर देना।